हम सब तो प्रिश्वी पर रहते पर क्या आप सबने कभी सोचा कि दूसरे ग्रह पर हमारा वजन कितना होगा तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारा वजन दूसरे ग्रह पर कितना होगा और जब आप जानकर आप भी हैरान हो जाओगे तो चले शुरू करते हैं इस वीडियो को तो ग्रहों को जानने से पहले हम चान के बारे में जानेंगे कि चान पे हमारा वजन कितना होगा तो चान की हमसे दूरी लगबग 3,84,000 km की है तो मान के चलते हैं आप धर्ती पे और आपका वजन 75 km है तो आखिर चान पे आपका वजन कितना होगा तो चान पे आपका वजन धर्ती से 6 गुना कम रहेगा जो की होता है करीबन 12 km यानि कि आपका चान पे वजन सिर्फ 12 km रहेगा तो अब आपके बढ़ते और जानते हैं कि हमारा वजन दूर्से ग्रहों पर कितना होगा वैसे ग्रहों को जानने से पहले हम जिसे हर रोज सुबह देखते हैं यानि कि हमारा सूरज जो की एक तारा है हाँ आप मेंसे बहुत सार लोग सोच रहोंगे कि सूरज एक ग्रह है बढ़ ऐसा नहीं है सूरज एक स्टार यानि कि एक तारा है तो अगर आपका धर्दी पे वजन 75 km है तो आपका सूरज पे वजन इससे 26 गुना जादा होगा जो की ओदर 2015 किलो यानि कि आपका सूरज पे वजन इक गेंडे के बराबर का होगा तो आप जानते हैं कि सूरज के सबसे करीब आने वाले ग्रह यानि कि मर्करी जिसे बुर्दी भी कहते है वहाँ पे हमारा वजन कितना होगा तो अगर आप धर्ती पे 75 किलो है तो आपका वहाँ पे वजन धाई गुना कम हो जाएगा यानि कि आपका मर्करी पे वजन सिफ 28 किलो रहेगा यानि कि आप वहाँ पे शिवे एक 8-9 साल के बच्चे के बराबर के हो जाओगा अब आगे बरतर जानते हैं कि वीनेस यानि कि शुक्र ग्रह पर हमारा वजन कितना होगा तो शुक्र ग्रह कुछ हट तक धर्ती के समानी है अगर आकार के हिसाब से देखें परन्तु उसका तापमान बहुत जादा है और इसी कारण वो सौरे मंडल का सबसे गरम ग्रह भी है और कुछ हट तक शुक्र ग्रह का गुत्रा का अक्षन बल भी धर्ती के समानी है तो अकर आप धर्ती पे 75 किलो के हो तो आपका वीनेस पे वजन 68 किलो होगा जो कि कुछ खास कम नहीं यानि कि आपका वजन सिर्फ वहाँ पे 7 किलो और कम हो जाएगा तो अब जानता है कि मार्स यानि कि मंगल ग्रह पर हमारा वजन कितना होगा मंगल ग्रह भी कुछ हट तक बुद्ध ग्रह के समानी है इसी कारण वजन में कुछ खास कमी नहीं आएगी और अगर हम लोग धरती पे 75 किलो के है तो हमारा वजन मंगल ग्रह पर 28 किलो हो जाएगा अब आगे बढ़ते हुए जानते हैं कि मंगल ग्रह के पड़ोसी यानि कि जुपिटर जिसको ब्रहस पती भी कहते है जो कि सौरे मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है वहाँ पे हमारा वजन कितना होगा तो अगर आपका वजन धरती पे 75 किलो है तो आपका जुपिटर पे वजन अल्मोस्ट उससे धाई गुना ज्यादा जो कि होगा अल्मोस्ट 175 किलो यानि कि आपका वापे वजन 175 किलो होगा तो अब आगे बढ़ते हैं कि सैटन यानि कि शनी ग्रह पे हमारा वजन कितना होगा तो अगर हमनों धर्ती पे 55 किलो वेट करते हैं, तो हमारा सैटन पे वजन होगा 89 किलो, तो अब बात करते हैं, यूरेनस यानि कि अरुन ग्रह पे, तो वजन में कुछ खास अंतर नहीं आएगा और हमारा वहाँ पे भी वजन 89 किलो ही होगा, यानि कि शनी ग्रह और अरुन ग अलग रहों पे हमारा वजन अलग-अलग क्यों आ रहा है, तो अगर आपको यह जाना है, तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, येस, वी वांट, तो मैं इसके उपर वीडियो बनाने की फूरी कोशिश करूंगा, तो आपने क्या सोचा किस ग्रह पर आपको जाने का मान हो रह वीडियो तो लाइक करें और वीडियो के लिए सब्स्राइब करें हमारे चैनल को, तो अभी मिलते हैं सूरज और चांद पर